Hello friends, आज के वीडियो में हम आपको सिखाएंगे kurti का बैक नेक बनाना। तो kurti का बैक नेक कई तरीक़ों से बनाया जाता है अकॉर्डिंग टू फैब्रिक। तो यहाँ पे मैं आपको एक तरीका उन्हीं में से बताने जा रही हूँ। चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने ये फ्यूजन पेपर लिया है और इसे मैंने इस तरह बीच से फोल्ड कर लिया है। अब यहाँ फोल्डेड साइड से सबसे पहले मैं नेक की विड्थ का निशान लगाऊंगी, तो मैंने तीन इंच लिया है। नेक की डेप्थ मैं साढ़े चार इंच ले रही हूँ और यहाँ से भी मैंने तीन इंच पे निशान लगाया है। और अब इस ब्लॉक के अंदर मैंने एक सिंपल राउंड नेक बना दिया है। अब इसके बाहर बाहर मैंने एक एक इंच का इस तरह निशान दे दिया है। अब इन सारे निशानों को मिलाते हुए इस तरह गोलाई दे देंगे और अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो पहले इस अंदर की साइड की कटिंग करेंगे और अब इस बाहर के साइड की कटिंग कर लेंगे। ये देखिए, खोलने पे ये इस तरह लगेगा। अब हम इसे एक फैब्रिक के ऊपर चिपकाएंगे। तो जो शाइनी साइड है फ्यूजन पेपर का, उसे कपड़े के ऊपर रखेंगे और इस तरह प्रेस की मदद से इसे चिपका देंगे। ये देखिए, ये चिपक चुका है। अब आधा इंच का एक्स्ट्रा कपड़ा छोड़ते हुए बाकी को कट कर लेंगे। अब ये जो आधा इंच का कपड़ा हमने छोड़ा था, इसे हम फ्यूजन पेपर के ऊपर इस तरह फोल्ड करेंगे और सिलाई दे देंगे। ये देखिए, सिलाई हमने दे दी है। अब हम इसका सेंटर निकालेंगे। तो इस तरह बीच से फोल्ड करके हमने बीच में एक कट दे दिया है। इसी तरह हमने kurti का भी सेंटर निकाला है। ये देखिए, बीच में हमने एक कट दिया है और यहाँ एक लाइन खींच दी है। अब kurti के सीधी साइड के ऊपर हम इस पीस को इस तरह रखेंगे और दोनों के इन कट्स को मिलाते हुए इस तरह सेंटर मिलाते हुए रखेंगे। अब हम यहाँ साइड साइड में सिलाई दे देंगे। तो हमारा सिलाई फ्यूजन पेपर के ऊपर नहीं जाना चाहिए, जस्ट कपड़े के ऊपर ऊपर सिलाई लगनी चाहिए। ये देखिए, हमने सिलाई इस तरह देनी है धीरे धीरे और ये हमारी सिलाई लग चुकी है। अब हम इस अंदर के कपड़े को काट लेंगे। तो क्वार्टर इंच का कपड़ा छोड़ते हुए इस तरह इसकी कटिंग कर लें। यहाँ छोटे-छोटे से कट्स दे देंगे, सिलाई को बचाते हुए कट्स दीजिए। अब हम फ्यूजन पेपर को इस तरह पीछे की तरफ मोड़ देंगे kurti के। ये देखिए, इस तरह अच्छे से इसे kurti के उल्टी साइड में इस तरह मोड़ देंगे। इसे अच्छे से सेट कर लें और यहाँ ऊपर की तरफ टॉप स्टिच दे देंगे। तो ये देखिए, kurti के सीधी साइड से हमें गले के बिल्कुल साथ-साथ में टॉप स्टिच देनी है।
ये हमने टॉप स्टिच दे दी है और हमारा नेकलाइन ऑलमोस्ट कंप्लीट है। ये देखिए पीछे से ये इस तरह लगेगा। ये जो खुला वाला भाग है इसे हम तुरपाई करके सिल लेंगे। तो सुई धागे की मदद से इसे तुरपाई कर लें, मशीन स्टिच ना करें क्योंकि तुरपाई करने से ज़्यादा अच्छी फिनिशिंग आएगी। तो तुरपाई का भी मैंने एक वीडियो पहले से बना रखा है, अगर आप सीखना चाहते हैं तो आप उस वीडियो को चेक कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह हमें तुरपाई दे के इस खुले भाग को जोड़ लेना है। और ये देखिए हमने तुरपाई दे दी है और हमारा नेकलाइन बन चुका है। ये देखिए कितनी फिनिशिंग आई है और कितना साफ़ सुथरा काम हुआ है। तो अगर आपका सूट का कपड़ा लचकीला है, काफ़ी फिसलने वाला है, तो आप ये मेथड अपनाएं, इससे आपके गले की फिनिशिंग बहुत अच्छी आती है। और आगे की तरफ से हमारा नेकलाइन इस तरह लग रहा है और इस तरह हमारा बैक नेक बनके तैयार है। अब मैं आपसे मिलूंगी अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।